हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार। Welcome back to my YouTube channel. साथियों, आज की वीडियो 30 डेज computer literacy workshop से संबंधित है। आज की वीडियो में हम डे फोर पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस का असाइनमेंट पूरा करेंगे। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से इस असाइनमेंट को पूरा करना है और कैसे इसको सबमिट करना है। साथियों, ये असाइनमेंट एक गूगल फॉर्म के माध्यम से किया जाता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपने अभी तक मेरा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरा YouTube channel subscribe कर लें, जिससे आपको इसी प्रकार की अन्य उपयोगी वीडियो समय-समय पर मिलती रहा करे। अगर आप इस प्रकार की वीडियो अपने व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर पाना चाहते हैं तो मैंने इसके लिए एक व्हाट्सएप्प ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप बनाया हुआ है। आप उन ग्रुप में शामिल हो जाइए, आपको वीडियो सीधे मिल जाया करेंगी। साथियों, ये ग्रुप बनाने का मकसद ये है कि इससे सभी वीडियो शिक्षक से संबंधित होती हैं जो एक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध हो जाती हैं। आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप्प ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो और करते हैं डे फोर का असाइनमेंट। ये गूगल फॉर्म है, इसको मैं ओपन कर रहा हूँ। ये ओपन हो रहा है, कुछ ही सेकंड में डिस्प्ले हो जाएगा। प्रोसेसिंग जारी है। लीजिए, आ गया है thirty days computer literacy workshop assessment. सबसे पहले अपना ईमेल एड्रेस डालना है। ईमेल एड्रेस डाल दिया है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना नाम डालना है। नाम डालने के बाद डेजिग्नेशन, फिर आपको विद्यालय का नाम डालना है। नाम वगैरह बहुत ध्यान से डालने होते हैं। इसके बाद ब्लॉक, डिस्ट्रिक्ट, इसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर, अब पहला क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है system software, application software, spreadsheet, portable document. तो साथियों, आज का जो सेशन हुआ था उसके अकॉर्डिंग तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ऑप्शन नंबर टू को क्लिक करेंगे। अगला सवाल है, बुलेट्स एवं नंबर का उपयोग किसके लिए किया जाता है? लिस्ट बनाने के लिए, पेज नंबर देने के लिए, ड्राइंग करने के लिए, उपरोक्त सभी के लिए। तो मेरे विचार से इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन, लिस्ट बनाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोज एंड कॉलम होते हैं शेप्स में, टेबल्स में, फॉन्ट्स में, वर्ड आर्ट में। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर टू, टेबल्स में। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में प्रिंट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? पहला विकल्प है कंट्रोल के साथ एक्स, दूसरा है कंट्रोल के साथ पी, तीसरा विकल्प कंट्रोल के साथ वाई और चौथा विकल्प है कंट्रोल के साथ जेड। सही जवाब होगा मेरे विचार से ऑप्शन नंबर टू, कंट्रोल के साथ P. Next question, zoom slider होता है सबसे नीचे दाहिने कॉर्नर पर, सबसे ऊपर बाएं कॉर्नर पर, मध्य में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब जो है वह है कि विकल्प नंबर एक, सबसे नीचे दाहिने कॉर्नर पर। अगला क्वेश्चन है, किसी ओपन डॉक्यूमेंट की किसी और नाम से सेकंड कॉपी बनाने के लिए कौन से विकल्प का प्रयोग किया जाएगा? तो इसका सही जवाब विकल्प है save as, delete, control plus Z, open. मेरे विचार से इसका सही विकल्प होगा option number one, save as. Next question है, निम्नलिखित में से एक फॉन्ट स्टाइल नहीं है, रेगुलर, बोल्ड, इटैलिक, सुपरस्क्रिप्ट। साथियों, रेगुलर, बोल्ड और इटैलिक ये सब तो फॉन्ट स्टाइल होते हैं, तो इसमें विकल्प नंबर चार सही होगा। अगला सवाल है, फॉर्मेटिंग टूल बार में फॉन्ट की न्यूनतम एवं अधिकतम साइज होती है 882, 772, 872, 6 और 70। सही जवाब होगा विकल्प नंबर तीन, 872। अगला सवाल, किसी पैराग्राफ में दो पंक्तियों के बीच की दूरी को कहते हैं spacing, word spacing, line spacing, row spacing. Paragraph में दो पंक्तियों के बीच की दूरी को, क्योंकि दो पंक्तियों के बीच की दूरी की बात हो रही है, तो उसका जवाब मुझे लग रहा है option number third, line spacing, spacing. अगला क्वेश्चन है, नीचे चित्र में दिए गए विकल्प किस टैब के हैं? Insert tab, design tab, home tab, view tab.
साथियों, इसमें जो दे रखा है न्यू माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट, इसमें तो मुझे सही जवाब लग रहा है इंसर्ट टैब। पता नहीं सही होगा या गलत, चलो देखते हैं। आज का सेशन आपको कैसा लगा? It was excellent. क्या आप प्रशिक्षण में सीखी गई चीज़ों को अपने शिक्षण कार्यों में प्रयोग करेंगे? बिल्कुल करेंगे, अगर हमारे पास संसाधन उपलब्ध होंगे तो ज़रूर करेंगे। Send me a copy of my responses, submit करते हैं इसको। Thanks for your feedback. आज तो इन्होंने जो हमारा नंबर आते हैं, मार्क्स पता चल जाते हैं, आज तो वो ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको इस असेसमेंट को करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।